भजन सहीता अध्याय 42 जैसे हिरनी नदी के जल के लिए हाफती है वैसे ही हे परमेश्वर मैं तेरे लिए हाफता हूँ। जीवते परमेश्वर का मैं प्यासा हूँ। मैं कब जाकर परमेश्वर को अपना मुह दिखाऊंगा। मेरे आसु दिन और रात मेरा आहार हुए है और लोग दिन भर मुझ से कहते रहते हैं कि तरह परमेश्वर कहा है। मैं भीड के संग जाया करता था। मैं जैजेकार और धन्यवाद के साथ उस्व करने वाली भीड के बीच में परमेश्वर के भौन को धीरे धीरे जाया करता था। यह स्मरन करके मेरा प्रान शोकित हो जाता है। है मेरे प्रान तू क्यों गिर जाता है और तू अंदर ही अंदर क्यों वाकुल होता है परमेश्वर पर आशा ल पहाडों और मिसकार की पहाडी के उपर से तुझे स्मरण करता हूँ, तेरी जलधाराओ का शब्द सुनकर जल जल को पुकारता है, तेरे सारे तारांगनों और लहरों में मैं डूब गया हूँ, तो भी दिन को यहवा अपनी शक्ति और करूना प्रगट करेगा, और रात को भी मैं उसका गीत काऊंगा, जो अपने जीवनदाता परमिश्वर से प्रार्थना करूंगा, मैं परमिश्वर जो मेरी चट्टान है, उससे कहूंगा कि तुम मुझे क्यों भूल गया, मैं शत्रु के अंधेरे के कमारे क्यों शोक का पहरावा पहने हुए चलता फिरता हू मेरे सतने वाले जो मेरी निंदा करते है, मानो उससे मेरी हड़िया चूर-चूर होती है, मानो कटार से छिट जाती है, क्योंकि वे दिन भर मुझे से कहते रहते हैं कि तेरा परमिश्वर कहा है, है मेरे प्रान, तू क्यों गिर जाता है, तू अंदर ही अंदर क्यों व्याक करुंगा